Hi guys you are watching serial Siyapaa जहाँ पे मिलती है शो से जुड़ी अमेजिंग जानकारी। बात करते हैं टीवी serial yehrishtakyakehlatahai कि आज रात के एपिसोड की तो आप देखेंगे कि Arman यहाँ पर सच नहीं बताता Ruhi के बारे में अभीरा को और वो इमोशनल हो जाता है। वो सोचता है कि अभीरा उस पर ट्रस्ट नहीं कर रही। Arman अभीरा से कहता है प्लीज़ मुझ पर भरोसा करो। अभीरा कहती है मैं तुम दोनों को ऊपर ट्रस्ट नहीं कर सकती और चाहे तुम जो भी करो। Arman कहता है हमारा जो प्यार है उसकी सैड एंडिंग नहीं हो सकती। अभीरा और Arman ब्रेक डाउन होते हैं। क्रिश यहाँ पर एक पार्सल देता है Arman को। Arman और अभीरा को पता चलता है कि उनका जो डिवोर्स है वो अभी फाइनल नहीं हुआ है। Madhav और विद्या अभीरा Arman को बताते हैं कि तुम लोगों का डिवोर्स अभी नहीं हुआ। Madhav Arman से कहता है कि यानी कि फूफा सा ने हमेशा दादी सा को मैनिपुलेट किया। Arman डिसाइड करता है कि वो Madhav से यहाँ पर अपना जो प्यार है इसके लिए अभीरा के लिए वो कन्फेस करेगा। Madhav Arman से कहते हैं कि क्या तुम्हारा फ्यूचर है अभीरा के साथ इंस्टेड ऑफ संजय को परेशान करने के बजाय, यानी कि तुम संजय से सवाल जवाब करना छोड़ो, अभीरा को मनाने में फोकस करो। अभीरा Madhav से कहती है कि आखिर आपको ये सच कितने टाइम से पता है? Madhav कहते हैं कि मैं Arman और Ruhi की शादी के बाद जानने से टाइम से पहले से ही पता था, लेकिन डिवोर्स फाइनलाइज नहीं हुआ है, मैं तुम लोगों को बताने वाला ही था और मैं सोचा भी था कि मैं संजय को एक्सपोज करूंगा, लेकिन तब मेरा एक्सीडेंट हो गया। Arman कहते हैं कि यानी कि ये सब कुछ फूफा सा ने किया। विद्या और संजय यहाँ पर झूठ बोल, उन्होंने झूठ बोला हमसे भी। Arman Madhav से कहता है कि आखिर आपने हमें पहले सच क्यों नहीं बताया? Madhav कहते हैं क्योंकि मैं अभीरा Arman तुम दोनों को खुद फिगर आउट करना चाहता था कि तुम दोनों की एक दूसरे के लिए फीलिंग है या नहीं, इंस्टेड कि तुम सिर्फ यहाँ पर हेल्पलेसली एक दूसरे के साथ रहते। Arman अभीरा को थैंक्स कहता है। Arman कहता है अभीरा से कि अब तुम अपना फैसला करो। वो कहता है कि मैं तुम्हारे फैसले का इंतज़ार करूँगा। Ruhi सड़क पर बहुत ही रैश ड्राइविंग करती है। मनीष वरिड है Ruhi के बारे में। Ruhi मनीष से कहती है मुझे कोई ज़रूरत नहीं है किसी की। बाद में Arman शेयर करता है कि विद्या से कि अभीरा ने क्या अलग रहना चूज़ किया या फिर मेरे साथ। विद्या Arman से कहती है कि अपना पेशेंस रखो बेटा, सब कुछ अच्छा होगा। वो कहती है अभीरा ज़रूर तुम्हारे पास लौट कर आएगी। विद्या Arman से कहती है अभीरा तुम्हारे ऊपर ट्रस्ट करती है क्योंकि वो अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट नहीं भूलना चाहती, बस इसलिए वो देर लगा रही है। कावेरी को पता चलता है पोदार से कि अभीरा से मिलना चाहते हैं। अभीरा यहाँ पर का शौक है। वो कहती है कि क्या हुआ?
क्या तुम्हारा ख्याल और ख़राब हो गया है जो तुम मुझसे मिलने आई हो? कावेरी डिसाइड करती है कि वो अभीरा को सबक सिखाएगी। वो इमेजिन करती है कैसे पोदार सभी लोग अभीरा को सपोर्ट कर रहे हैं और कावेरी रेस्टलेस हो जाती है। अभीरा यहाँ Arman के बारे में सोचती है और वरिड है। वो सोचती है कि उसे Arman पर बिलीव करना चाहिए या नहीं। मनीषा, मनोज, क्रिश, आर्यन, चारू अभीरा से कहते हैं कि भाभी आपको भैया को एक चांस देना चाहिए। मनोज यहाँ पर अभीरा से कहते हैं कि हाँ बेटा, तुम्हें Arman पर भरोसा दिखाना चाहिए क्योंकि वो तुम्हारा विश्वास जीतने के लिए बहुत ज़्यादा मेहनत कर रहा है। Madhav भी कहते हैं कि तुम अभीरा को प्रेशराइज मत करो कोई भी, उसे खुद फैसला लेने दो। वो कहता है कि अभीरा अपना डिसीजन खुद लेगी। Madhav, मनोज, क्रिश, आर्यन, चारू से कहते हैं तुम अब परेशान करना बंद करो अभीरा को, अदरवाइज मैं तुम लोगों की एंट्री मना कर दूंगा यहाँ पर। मनीष यहाँ पर Ruhi को पकड़ते हैं, Ruhi का एक्सीडेंट हो जाता है और मनीष वरिड है Ruhi के बारे में। यही सब दिखाया जाएगा शो के अपकमिंग ट्रैक में। देखना होगा बेहद इंटरेस्टिंग कि आखिर Ruhi अब कौन सी नई मुसीबत में फंसने वाली है। वेल फिलहाल तो ऐसी मज़ेदार अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें।